What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Stellar family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। तो ये जो वीडियो है ये हर एक एग्जाम के लिए आप लोगों को फायदा पहुंचाने वाली है, चाहे आप लोग इंडिया के अंदर किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो। यहाँ पर यूपीएससी या ईपीएफओ लिखा हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि बस इन्हीं एग्जाम में फायदा पहुंचाएगी, आप लोगों को ये स्टेट के जितने भी एग्जाम होते हैं उनके अंदर फायदा पहुंचाएगी और किसी भी एग्जाम की आप लोग तैयारी कर रहे हैं ये एक अच्छा लेवल आप लोगों का तैयार कर देगी, ताकि आप लोग उस एग्जाम में जाकर कंफर्टेबल फील करो। बस आप लोग एक छोटा सा काम करना है, जैसे ही स्क्रीन पर आप लोगों को क्वेश्चन दिखेगा, मेरे आंसर बताने से पहले एक बार खुद से उसको अटेम्प्ट कर कर देखिए। इससे ये होगा अगर आप लोग उसको यहीं पर ही एक बार गलत कर लेंगे तो फिर एग्जाम में आप लोग उसको गलत नहीं करेंगे। सही होता है तो अच्छी बात है, गलत हो जाता है तो और भी अच्छी बात है। इसका मतलब ये होगा कि अब एग्जाम में आप लोग उसको याद रखोगे, क्योंकि गलती जो है नॉर्मली इंसान याद रख लेता है। तो इससे काफी अच्छा फायदा आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में वीडियो कंप्लीट होने के बाद में अपना स्कोर जरूर देखा कीजिए कि आप लोगों का स्कोर बढ़ रहा है या घट रहा है। अगर घट रहा है तो थोड़ा सा देखिए कहां पर कमी रह रही है, आप लोगों को उसके ऊपर किस तरीके से काम करना है, और बढ़ रहा है तो फिर अच्छी बात है और अच्छे से आप लोगों को फोकस देकर आगे बढ़ना है। और वीडियो सुनने के बाद में लगेगा कि पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो टेलीग्राम से जाकर इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के नीचे आप लोगों को इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, तो आइए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर बात की जा रही है किसके बारे में, एक मैप बेस्ड क्वेश्चन आप लोगों के सामने, और बात की जा रही है त्रिपुरा के अंदर एक फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये जो फेस्टिवल है यहाँ पर तीन दिन का लगभग फेस्टिवल देखने को मिलता है, जिसमें नीर महल जल उत्सव के नाम से इसको पुकारते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को बोट रेस वगैरह और स्विमिंग कंपटीशन देखने को मिलते हैं। किस लेक पर यह फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है? पहला बोला गया है रुद्र सागर लेक, दूसरा बोला गया यहाँ पर कोलुरु लेक, तीसरा बोला गया पुलिकट लेक और चौथा बोला गया है किनारी लेक। ठीक है, तो कौन सी स्टेटमेंट सही है, ए बी सी या फिर डी? सही आंसर बताइए, उसके बाद में आप लोगों को आंसर देखना है। तो जो सही आंसर है यहाँ पर इसका ये है ए। आइए एक बार निहार लेते हैं कि कहां पर है एग्जैक्ट ये लेक जिसके बारे में बात की जा रही है। ये लेक आप लोगों को हमारी कंट्री में जो नॉर्थ इंडिया वाला, जो जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया वाला पोर्शन है वहां पर त्रिपुरा के अंदर आप लोगों को ये देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर ये रुद्र सागर लेक न्यूज में है। रिसेंटली जो हमारा जो रिसेंटली जो हमारा नॉर्थ ईस्ट वाला एरिया है उसकी वजह से न्यूज में है, तो क्वेश्चन आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट बन जाता है। बाकी जो बची हुई तीन लेक यहाँ पर बच गई जो आप लोगों के सामने यहाँ पर जिनके नाम है, ये तीनों लेक आंध्र प्रदेश में आप लोगों को देखने को मिलती है। तो इसके बारे में भी आप लोगों के माइंड में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ओके, तो ये था हमारा एक क्वेश्चन जिसमें आंसर हो गया ए। आइए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर रहे हैं नेशनल कैंसर टिश्यू बायोबैंक के बारे में। तो ये बोला जा रहा है कि ये एक इनिशिएटिव है जो कि department of science and technology, government of India, इसी के साथ में इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी मद्रास, और यहाँ पर बात की जा रही है ministry of human resource development. तो ये मिलकर यहाँ पर ये बेसिकली यहाँ पर एक प्रोग्राम है इनके जो इनिशिएट किया गया है।
दूसरी बात की जा रही है यहाँ पर कि जो ये है कलेक्ट करता है कैंसर टिश्यूज सैंपल, कंसेंट लेता है यहाँ पर पेशेंट से और उसका एनालिसिस करता है ताकि हमारी कंट्री में कैंसर से रिलेटेड जो ग्रसित लोग हैं उसका सोल्यूशन निकाला जा सके। तो क्या स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है? ए में बोला गया है ओनली वन, बी में बोला गया टू, सी में बोला गया बोथ वन एंड टू और डी में बोला गया नन ऑफ the above. सही आंसर यहाँ पर क्या है? A B C F D. तो जो सही आंसर है यहाँ पर इसका ये है, इसका बी आंसर सही, यानी कि सेकंड स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है। रीजन क्या है? रीजन ये है national cancer tissue bio bank ये तमिलनाडु के अंदर में है और ज्वाइंट इनिशिएटिव है यहाँ पर department of science and technology, government of India and institute of technology Madras के द्वारा मिलकर यहाँ पर ये स्टार्ट किया गया, जिसके तहत यहाँ पर अगर किसी कैंसर को पेशेंट है उसकी कंसर्न से यहाँ पर उसके टिश्यू बेसिकली लिए जाएंगे कैंसर, कैंसर के अंदर से और उसके बेस पर यहाँ पर उसमें एनालिसिस किया जाएगा और देखा जाएगा, उसमें रिसर्च किया जाएगा कि कैसे कोई सोल्यूशन निकाल सकते हैं कैंसर का ट्रीटमेंट का। तो ये जीनोम सीक्वेंसिंग जो टेक्निक है उसको भी यहाँ पर यूज किया जाता है। बेसिकली पर्पज यही है कि कैंसर का इलाज किया जा सके हमारी कंट्री के अंदर। ओके, तो आंसर इसका बी हो गया। आगे बढ़ता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने यहाँ पर बात कर रहे हैं फुट एंड माउथ डिजीज के बारे में। ये क्वेश्चन आप लोगों से कई तरीके से पूछा जा सकता है, तो मैक्सिमम सारे एस्पेक्ट्स मैं आप लोगों के यहाँ पर इसके कवर करने जा रहा हूं। तो पास्ट में भी कुछ क्वेश्चन आप लोग ऐसे हो चुके हैं, तो इसको आप लोग कंटिन्यू करिए। आगे बात की जा रही है फुट एंड माउथ डिजीज के बारे में, तो इसके बारे में एक एक स्टेटमेंट देखते हैं। पहले बोला गया कि ये जो इन्फेक्शियस ये डिजीज है ये फेटल वायरल डिजीज है। ये क्या है, इसकी वजह से जान भी चली जाती है। ये यहाँ पर जो क्लोन होते हैं और इसी के साथ में जो एनिमल डोमेस्टिक और जो वाइल्ड एनिमल होते हैं सब पर के ऊपर इंपैक्ट डालती है। ह्यूमन यानी कि इंसान पहले इससे इंफेक्ट होते हैं, इससे इंफेक्ट हुए फुट एंड माउथ डिजीज से इंसान पहले इंफेक्ट होते हैं, इसके बाद में आगे बढ़ती है। तो क्या स्टेटमेंट यहाँ पर ट्रू है? ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी बोला गया वन एंड थ्री, डी में बोला गया ऑल ऑफ the above. सही आंसर यहाँ पर क्या है? A B C F D. तो जो सही आंसर है यहाँ पर इसका ये है ए, यानी कि फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट सही है। यहाँ पर बेसिकली क्या होता है, जिस तरीके से जैसे पैर होते हैं वो खराब हो जाते हैं कई बार जानवरों के, और मुंह में भी जैसे इंसानों के छाले पड़ जाते हैं, इसी तरीके से जानवरों के मुंह में भी एक छाले टाइप के पड़ जाते हैं, जिसकी वजह से घास भी नहीं वो खा पाते हैं, अपना एक भोजन भी नहीं कर पाते, उसकी वजह से उनकी जान जाने लगती है, उसकी वजह से और भी कई सारी प्रॉब्लम देखने लगती है। तो ये जो डिजीज है ये एक तरीके की वायरल डिजीज है जो कि काफी लार्ज स्केल पर इंपैक्ट डालती है। ये जंगली जानवर, घरेलू जानवर, इसी के साथ में जो क्लोन बना दिए जाते हैं तो उनके भी यहाँ पर आप लोगों के देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। तो इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं। बाकी अगर बात की जाए यहाँ पर जो फुट एंड माउथ डिजीज है इंसानों के ऊपर बाद में लगती है, पहले जानवरों के ऊपर लगती है, और जो जानवरों के कॉन्टेक्ट में ज्यादा रहता है उससे फिर ये इंसानों को लगती है, यानी कि इंसान के पास में बाद में पहुंचती है। और कोई रेयर फिनोमिनन होता है, ऐसा नहीं कि इंसान को बड़ी फ्रीक्वेंटली ये बीमारी लगती है। तो रिसेंटली हमारी कंट्री में national animal disease control programme prime minister Modi ji के द्वारा लॉन्च किया गया। उसका टारगेट यही है कि सब तक पहुंचना है, सब तक दवाई पहुंचनी है सारे जानवरों तक 2025 तक, और खत्म करनी है ये बीमारी 2030 तक। तो इसके चलते यहाँ पर ये काफी न्यूज में है। और यहाँ पर जो क्लोन बोला गया ना, यहाँ पर ये क्लोन जो ये भी देखिए एक मिनट, यहाँ पर ये बोला गया क्लोवन, क्लोवन हॉफेड एनिमल। तो कौन से होते हैं ये? अलग अलग तरीके से जोन से इनके फिट होते हैं, यानी कि एक तरीके से जैसे ये लॉयन हो गया, कैट हो गया, तो इन सबके जो खुर होते हैं बेसिकली जो उनको यहाँ पर ये बीमारी लगती है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं, एक ऐसे क्वेश्चन भी आप लोगों से बन जाते हैं। तो आंसर क्या हो गया? आंसर इसका ए हो गया। तो ये क्लोन नहीं बनाया जा रहा जो क्लोन बोला था मैंने, ये क्लोन जो अलग अलग जो इनके खुर होते हैं, जो इनके जिनके फीट होते हैं, उसकी बात यहाँ पर की जा रही है। ओके, आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर रहे हैं ये वाइल्ड लाइफ बायोडाइवर्सिटी के बारे में हमारी कंट्री की, तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये पूछा गया है। आसाम बोला गया हमारी कंट्री में मोस्ट स्पीसीज जो रिच स्टेट है यहाँ पर अगर बात करें टर्टल डाइवर्सिटी के बारे में, इनकी जो कछुए हैं सबसे ज्यादा जातियां आसाम के अंदर पाई जाती है। नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर ये है पोबित्रा, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बोला जा रहा है कि ये आसाम में लोकेटेड है। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला गया वन ओनली, बी बोला गया टू ओनली, सी बोला गया both one and two, D बोला गया neither one no two. A B C F D सही आंसर यहाँ पर क्या है? तो जो सही आंसर है यहाँ पर ये इसका सी, ये इनके दोनों स्टेटमेंट सही है। आसाम हमारी कंट्री में सबसे ज्यादा बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलती है टर्टल की, लगभग 20 स्पीसीज आप लोगों को जो फ्रेश वाटर टर्टल है और out of 29 species, but 18% जो यहाँ पर है लगभग लगभग 80% वो थ्रेट है एक्सटिंक्ट की कैटेगरी में यहाँ पर पहुंच चुकी है। अभी रिसेंटली कई तरह की हैचिंग देखने को मिली, जब यहाँ पर बच्चा निकलता है अंडे से तो वो देखने को मिला। इसी के चलते यहाँ पर ये अभी रिसेंटली जो न्यूज में है ये यहाँ पर पोबित्रा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में उनको ले जाकर छोड़ा गया। इसको मिनी काजीरंगा भी बोला जाता है। काजीरंगा नेशनल पार्क आसाम में है तो मिनी काजीरंगा बोला जाता है क्योंकि कई सारे यहाँ पर जो वन हॉर्न राइनोज है, यानी कि जिनको आप लोग गेंडा बोलते हैं, वो यहाँ पर काफी लार्ज स्केल पर पाए जाते हैं, तो इसको इसलिए मिनी काजीरंगा के नाम से भी पुकारा जाता है। तो ये दोनों स्टेटमेंट आप लोगों को पता होनी चाहिए। आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने हिस्ट्री का ये बात कर रहा है फिरोज शाह तुगलक के बारे में, तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये बोला गया है। बोला गया है कि ये सेकंड रूलर था तुगलक डायनेस्टी का, तुगलक डायनेस्टी का, जो कि दो की तेरह सौ बीस से लेकर पंद्रह सौ एडी तक यहाँ पर इसके द्वारा रूल किया गया। नेक्स्ट बात की जा रही है जजिया, ये वन ऑफ द रूलर था जिसके द्वारा जजिया इंपोज किया गया। तीसरी स्टेटमेंट में बोला गया कि ब्रिटिश यानी कि अंग्रेजों के द्वारा इसे father of irrigation department in India माना जाता है और इसी के साथ में मैनी गार्डन्स और कैनाल भी इनके द्वारा बनाई गई हैं। करेक्ट स्टेटमेंट क्या है? ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी में बोला गया वन एंड थ्री, डी में बोला गया ऑल ऑफ the above. सही आंसर क्या है? ए बी सी एफ डी। तो सही आंसर है यहाँ पर इसका बी, यानी कि दो और तीन स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि ये मोहम्मद बिन तुगलक के बाद में, जिसको एक पागल राजा भी माना जाता है फिर पढ़ा लिखा बेवकूफ माना जाता है, उसके बाद में यहाँ पर तीसरा जो रूलर था वो था फिरोज शाह तुगलक। तो ये आप लोग याद रखिएगा। तो 1320 से लेके 1412 एडी तक ये यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है। ओके, नेक्स्ट जो बात की जा रही है जजिया इंपोज करना इसके द्वारा स्टार्ट किया गया है, ये भी आप लोग याद रख सॉरी तेरह सौ, ये जो है तेरह सौ इक्यावन से लेकर तेरह सौ अट्ठासी तक इसका टाइम पीरियड देखने को मिलता है। बाकी अगर दिल्ली सल्तनत की बात करें तेरह सौ बीस से लेकर चौदह सौ बारह तक दिल्ली सल्तनत है, कंप्लीट दिल्ली सल्तनत। उसके बाद में फिर आगे चलकर मुगल साम्राज्य आप लोगों ने पढ़ा होगा मेडवल इंडिया में, तो ये याद रखिएगा। ये वन ऑफ द किंग था जिसके द्वारा ये जजिया इंपोज किया गया। कई सारे राजाओं के द्वारा पहले जजिया इंपोज किया जा चुका था, तो ये भी उनमें से एक था। दीवान, दीवाने खैरात, इसने ऑफिस ऑफ चैरिटी स्टार्ट किया था। इसी के साथ में और भी कई सारे जैसे स्टेब्लिश की गई कई सारी सराय इसके द्वारा, स्टैब्लिश किए गए फोर नए टाउन जैसे फिरोजाबाद, फतेहाबाद, जौनपुर, इसी के साथ में हिसार। स्टेब्लिश किए गए हॉस्पिटल जैसे ये है दारुल सफा, ठीक है, और भी कई सारी जैसे इसके द्वारा ये शरीफ खाना, कई सारी चीजें स्टेब्लिश की गई। इसी के साथ में ये दीवाने बंधुगन, डिपार्टमेंट ऑफ स्लेव, तो कई सारी चीजें इसके द्वारा स्टेब्लिश की गई जो कि आप लोग याद रख सकते हैं। और इरिगेशन के फील्ड में कई सारे काम किए गए, कई सारी कैनाल इसके द्वारा खुदवाई गई, तो इसलिए इसको इरिगेशन के पितामह भी बोला जाता था अंग्रेजों के द्वारा, ठीक है। तो ये है आंसर इसका बी, जो कि याद रख सकते हैं। आइए अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये यूपीएससी में पूछा जा चुका है प्रीलिम्स में, तो ध्यान से पढ़िएगा। बात की जा रही है substitution of steel from wooden plough, यानी कि जो हल होते थे उसमें जो लकड़ी यूज की जाती थी उसकी जगह स्टील यूज किया जा रहा है, तो इसकी वजह से agriculture production is an example of, तो एग्रीकल्चर प्रोडक्शन वो कहीं का उदाहरण बन जाता है। तो चार स्टेटमेंट है, ये बोला गया यहाँ पर लेबर ऑगमेंटिंग टेक्नोलॉजी प्रोग्रेस, दूसरा बोला गया कैपिटल ऑगमेंटिंग टेक्नोलॉजी प्रोग्रेस, तीसरा बोला गया कैपिटल रिड्यूसिंग टेक्नोलॉजी प्रोग्रेस और चौथा बोला गया नन ऑफ the above. सही आंसर यहाँ पर क्या है, A B C F D. तो जो सही आंसर है यहाँ पर इसका ये है B, capital augmenting technology progress. एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि देखिए मान लीजिए आज के डेट में कोई आप लोग ट्रैक्टर लेते हैं तो उसमें आप लोग इस तरीके जो इंस्ट्रूमेंट लेकर आते हैं तो दूसरे के खेत को भी आप लोग जोत सकते हैं, तो वहां से एज ए आप लोग के कैपिटल फॉर्मेशन का काम करता है। तो टेक्नोलॉजी की प्रोग्रेस उस फॉर्म में हो रही है ताकि आप लोग उससे और ज्यादा अर्निंग कर सकते हैं। तो एक तरीके से आप लोग नेक्स्ट लेवल पर यहां पर पहुंच जा रहे हैं इसका यूज करके। जो लकड़ी यूज की जाती थी पहले हल में, जिसको बैल से लेकर चलते थे, तो वो एक तरीके से अलग डायरेक्शन में थे, पर लेकिन अब यहां पर बात की जा रही है हम एक ट्रैक्टर लाकर पूरे गांव के खेत जोत सकते हैं उससे मिलकर, अगर वो ढंग से काम करता रहे तो, तो एक तरीके से अर्निंग भी वहां पर की जा सकती है। तो पहले हल से ये सब चीजें पॉसिबल नहीं थी, जो कि नॉर्मली लकड़ी का यूज किया जाता था, ठीक है। तो एक तरीके से कैपिटल ऑगमेंटिंग टेक्नोलॉजी प्रोग्रेस आप लोग इसको बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है और ये भी यूपीएससी के द्वारा पूछा जा चुका है। यहाँ पर बात की जा रही है parliamentary system of government in India, वो किसकी वजह से यहाँ पर है पार्लियामेंट्री सिस्टम। तो सबसे पहले बोला गया Lok Sabha is elected by directly by the people, इसलिए यहाँ पर ये पार्लियामेंट्री सिस्टम है। दूसरा बोला गया पार्लियामेंट can amend, यानी कि चेंज कर सकती है कॉन्स्टिट्यूशन में, संविधान में, इसलिए ये पार्लियामेंट्री सिस्टम है। तीसरा बोला गया Rajya Sabha can not be dissolve, इसलिए पार्लियामेंट्री सिस्टम है। चौथा बोला गया council of minister is responsible to the Lok Sabha, इसलिए पार्लियामेंट्री सिस्टम है। सही आंसर क्या है, ए बी सी या फिर डी। सही आंसर है यहाँ पर इसका डी। कई सारे बच्चे यहाँ पर आंसर क्या लगाएंगे, वो लगाएंगे ए, कि डायरेक्टली लोगों के द्वारा इलेक्ट की जाती है। पर लेकिन यूएसए में भी डायरेक्टली लोगों के द्वारा इलेक्ट किया जाता है, पर लेकिन वहां पर पार्लियामेंट्री सिस्टम नहीं है, प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ सिस्टम आप लोगों को वहां पर देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसलिए आप लोग इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। हमारी कंट्री में जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है वो डायरेक्टली रेस्पॉन्सिबल है लोकसभा को, पर लेकिन अगर आप लोग बात करेंगे यूएसए में, यूएसए में वो उसको अलग से चूज करते हैं, अपने जो खुद के जो उसके जो उसके मेंबर होते हैं कैबिनेट के, वो बाहर से भी उसको चूज कर सकते हैं, वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। बेसिकली वहां पर सेपरेशन आप लोगों को देखने को मिलता है। तो वहां पर डायरेक्टली जनता के द्वारा चुना जाता है, पर लेकिन पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ इस तरीके सिस्टम आप लोग नहीं बोल सकते उसको, ठीक है। तो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ सिस्टम वहां पर आप लोगों को देखने को मिलता है। तो हमारी कंट्री में आर्टिकल 75 यहां पर यह बात करता है इसके बारे में, जो कि हमारे संविधान में भी मेंशन है।
और ये भी क्वेश्चन पास में पूछा जा चुका है कि आर्टिकल 75 बोलता है कि कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी जो है यहाँ पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की, वो लोकसभा के लिए है, ठीक है। तो इसके बारे में भी आइडिया रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर ये भी यूपीएससी में पूछा जा चुका है। बात की जा रही है इकोसिस्टम के बारे में। इकोसिस्टम के बारे में एग्जैक्ट बेस्ट डिस्क्रिप्शन क्या होगा अगर कोई आप लोगों से पूछे। ए स्टेटमेंट में बोला गया कि community of organism interacting with with another यानी वन अनदर, तो इसको आप लोग बोलेंगे एक दूसरे के साथ में जो बातचीत करते हैं जीवित समुदाय, उसको इकोसिस्टम बोलते हैं। यह बोला जा रहा है part of earth where inhabited by the living organism, यानी कि जो वहां पर जीवित जीव पाए जाते हैं उसको आप लोग बोलते हैं। Community of organism together with the environment in which they live, ठीक है। तो ये है यहाँ पर basically ecosystem. Flora and fauna, flora बोलते हैं जो पेड़ पौधे होते हैं, फोना बोलते हैं जो बेसिकली जीव जंतु होते हैं। जियोग्राफी जो जियोग्राफिकल एरिया में पाए जाते हैं उसको इकोसिस्टम बोलते हैं। सही आंसर क्या है? A B C F D. तो जो सही आंसर है इसका यहाँ पर ये है सी। थोड़ा सा इसको आप लोग समझ लीजिए एक बार। बात की जा रही है बेसिकली यहाँ पर बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट के बारे में। बायोटिक वो होते हैं जो लिविंग होते हैं, जैसे यहाँ पर खरगोश आप लोग देखते हैं, पेड़ पौधे हो गए, ये लिविंग चीज में आते हैं। पर लेकिन नॉन लिविंग जैसे रोक चट्टान हो गई, मिट्टी हो गई, ये नॉन लिविंग थिंग में आते हैं। एक तरीके से यहाँ पर उसमें पेड़ पौधे उगते हैं और फिर हम लोग इसके ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं, हम लोग एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो लिविंग और नॉन लिविंग थिंग जब एक दूसरे के साथ में इंटरेक्ट करती है, एक न्यूट्रिशन साइकिल जब यहाँ पर देखने को मिलती है, एनर्जी फ्लो देखने को मिलता है, तो वो बेसिकली एक इकोसिस्टम होता है, ठीक है। तो इकोसिस्टम का मतलब है लिविंग और नॉन लिविंग थिंग जब टुगेदर काम कर रही है तो वो होगा एक इकोसिस्टम। तो आंसर क्या हो गया? आंसर इसका सी हो गया सही। ओके, आगे बढ़ता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। बात की जा रही है इंडियन इकोनॉमी के रेफरेंस में अगर आप लोग बात करते हैं तो यहाँ पर ये जो टर्म दे रखी है bank rate, open market operation, public debt और पब्लिक रिवेन्यू, यहाँ पर कौन सा मॉनेटरी पॉलिसी का कंपोनेंट है? ए में बोला गया वन ओनली, बी में बोला गया two and three and four only, B में सी में बोला गया one and two only, D बोला गया one three and four only. सही आंसर क्या है? A B C F D. तो ये आप लोगों को बताना है। सही आंसर है यहाँ पर इसका सी, यानी कि one and two. Bank rate और यहाँ पर ओपन मार्केट जो ऑपरेशन होते हैं ये आते हैं मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर। बाकी जो पब्लिक डेट होते हैं और पब्लिक रिवेन्यू होते हैं ये आते हैं फिस्कल पॉलिसी के अंदर। मॉनेटरी पॉलिसी वो पॉलिसी होती है जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा कंट्रोल की जाती है, यानी कि किसी कंट्री के सेंट्रल बैंक के द्वारा कंट्रोल की जाती है। फिस्कल पॉलिसी वो पॉलिसी होती है जो किसी कंट्री की सेंट्रल गवर्नमेंट कंट्रोल करती है। तो बैंक रेट और ओपन मार्केट ऑपरेशन यहाँ पर ये होते हैं आरबीआई के कंट्रोल में, और पब्लिक डेट उधारी और रिवेन्यू जो रहता है पब्लिक का ये होता है गवर्नमेंट के अंडर में। तो इनमें आप लोग कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। कई बार आप लोगों को पहले भी एक्सप्लेन कर चुका हूं मैं ये कि किस तरीके से यहाँ पर फिस्कल पॉलिसी होती है और कैसे हमारी मॉनेटरी पॉलिसी होती है और कौन कौन यहाँ पर इनको कंट्रोल करता है। तो आंसर यहाँ पर इसका सी हो गया और ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर रहे हैं एनपीटी के बारे में, जिसको बोलते हैं न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी। तो बोला गया है कि यहाँ पर कौन सा जो ऊपर जो मेंबर दे रखे हैं चाइना, फ्रांस, इंडिया, इजराइल और पाकिस्तान, तो बोला गया which among the following यहाँ पर न्यूक्लियर वेपन स्टेट रिकॉग्नाइज किया गया है इस ट्रीटी के थ्रू। तो ये आप लोगों को बताना है, यानी कि एनपीटी के थ्रू कौन सा यहाँ पर न्यूक्लियर कंट्री डिक्लेयर किया गया है, ये आप लोगों को बताना है। फर्स्ट में बोला गया चाइना, सेकंड में बोला गया फ्रांस, थर्ड में बोला गया इंडिया, फोर्थ में बोला गया इजराइल, फिफ्थ में बोला गया पाकिस्तान। कौन सा आंसर सही है?
तो ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया one three four and five, C में बोला गया two four and five, D में बोला गया one two three four and five, यानी कि ऑल ऑफ the above. सही आंसर क्या है आप लोगों के हिसाब से? ए बी सी एफ डी। तो जो सही आंसर यहाँ पर इसका ये है, ये है इसका आंसर ए, यानी कि जो स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, यानी कि यहाँ पर बात की जा रही है चाइना और फ्रांस के बारे में। तो आंसर क्या हो गया यहाँ पर सही, इसका आंसर हो गया यहाँ पर इसका सही ए, ठीक है ना। तो यहाँ पर वन और टू की बात की जा रही है। अब इसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। पांच टोटल राज्य ऐसे हैं, या फिर आप लोग जब इंटरनेशनल लेवल पर जाते हैं तो उनको राज्य बोल देते हैं, वैसे आप लोग उनको पर्टिकुलर कंट्री बोलेंगे। जैसे पांच तो परमानेंट राज्य हो गए, जैसे United State, Russia, UK, France और चाइना, तो पांच परमानेंट मेंबर हो गए, ठीक है। तो ये डिक्लेयर किए जा चुके हैं यहाँ पर न्यूक्लियर पावर है पांचों के पांचों। फोर ऐसे हैं जैसे इंडिया, चाइना, पाकिस्तान, ये यहाँ पर इंडिया, पाकिस्तान, नॉर्थ कोरिया और इसराइल, ये ऐसे हैं जिनके पास में न्यूक्लियर वेपन है। इन चार में से तीन तो ऐसे हैं जो डिक्लेयर कर चुके हैं कि न्यूक्लियर वेपन है हमारे पास में, इंडिया, पाकिस्तान और नॉर्थ कोरिया। इसराइल ने आज तक डिक्लेयर नहीं किया है। तो अगर आप लोग ये भी जानते हैं कि इसराइल ने डिक्लेयर नहीं किया है, ये छोटी सी बात भी जानते हैं, तो भी आप लोग एक क्वेश्चन का आंसर सही कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों को कोशिश करनी है कि एलिमिनेशन मेथड हमेशा यूज करना है जब भी आप लोग प्रैक्टिस करें एग्जाम में। ये सबसे बेस्ट मेथड होता है आप लोग क्वेश्चन का आंसर देने का। गलत आंसर पकड़ लीजिए और उसको देखिए और फिर आंसर आप लोगों का निकल कर आ जाएगा, ओके। बाकी अगर बात करें नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी के बारे में, तो ये यहाँ पर है न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी, जिसको एनपीटी बोलते हैं। ये 1968 में साइन की गई थी, लोकेशन थी मॉस्को जहां पर ये साइन की गई थी, और 1970 से इसको यहाँ पर लागू कर दिया गया था, ठीक है। तो इसके आज के डेट में जो पार्टीज हैं लगभग आप लोगों को 190 कंट्री देखने को मिलेंगे। इंडिया, नॉर्थ कोरिया, पाकिस्तान और साउथ सुडान इसका मेंबर नहीं है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद इसके बारे में रख सकते हैं, जो कि इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। I hope कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। अगर ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा, अगर पसंद नहीं आया तो डिसलाइक भी जरूर कीजिएगा, पर लेकिन डिसलाइक क्यों किया कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, ताकि आने वाले टाइम में लेक्चर को और ज्यादा इंप्रूव किया जा सके। अगर पसंद आया है तो आप लोग इस लेक्चर को शेयर कर सकते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाया जा सके, और अपनी फैमिली को बढ़ाना भी आप लोगों का टारगेट है, क्योंकि मेरा जो काम है वो है आप लोगों को पढ़ाना। बाकी आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक चीजों पर पहुंचाइए, खुद भी पढ़िए और दूसरों को पढ़ाइए। इसी तरीके से अपनी कंट्री को हम लोग को सफल बनाना है, ओके। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, जो कि होगा हमारा The Hindu न्यूज़पेपर का। तब तक के आप लोग एंजॉय कीजिए। तो thanks a lot for listening. बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। तब तक के लिए जय हिंद।